हेलो दोस्तों, welcome back to new video. उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं ब्रांड न्यू 220F के बारे में कि भाई ये बाइक वापस से इंडियन मार्केट में लॉन्च हुई, पहले कुछ दिन के लिए डिसकंटिन्यू हुई, उसके बाद कंपनी ने इसे रिलॉन्च किया। रिलॉन्च करने के बाद कंपनी ने इसमें अब कुछ नए अपडेट भी लेकर आया है। सो, आज के इस वीडियो में दोस्तों इस बाइक के कंप्लीट एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज के बारे में बात करने वाले हैं। I hope दोस्तों ये वीडियो आप लोगों के लिए इंटरेस्टिंग प्लस इंपॉर्टेंट होने वाली है। अगर आप 220F के एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज के बारे में जानना चाहते हैं कि भाई अगर ये मैं बाइक खरीद रहा हूँ और मुझे क्या फ़ायदा क्या नुकसान हो सकता है, आपको ये वीडियो पूरी देखना चाहिए। चलिए फिर इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना, बेल के आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के नोटिफिकेशन भी आप तक पहुँचते रह सके एंड आप मेरे वीडियो से अपडेट रह सकें। चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों इस बाइक में आपको सबसे पहला जो एडवांटेज देखने को मिलता है वो मिलता है दोस्तों आप लोगों को इस बाइक का पावर। यार पहले आप एडवांटेज से पहले आप इसका प्राइस जान लीजिए। देखिए दोस्तों लास्ट टाइम इस बाइक का प्राइस कम था बट कंपनी ने अब अपडेट ला दिया है, तो जाहिर सी बात है भाई अपडेट लाया है कंपनी ने तो भाई इसका जो प्राइस है वो तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा। पहले दोस्तों ये लगभग one lakh forty thousand ex showroom आई थी, बट दोस्तों अब ये one lakh forty two thousand sorry one lakh forty nine thousand यानी कि एक एक लाख उनचास हज़ार रुपये के आसपास की अब ये बाइक आपको एक्स शोरूम प्राइस देखने को मिल जाती है। ठीक, चलिए अब दोस्तों आ जाते हैं इस बाइक के एडवांटेज के बारे में। दोस्तों इस बाइक में आपको सबसे पहला जो एडवांटेज मिलता है वो मिलता है दोस्तों इस बाइक का पावर। देखिए दोस्तों आप लोगों को बता दूं इस बाइक में आपको जो पावर देखने को मिलती है वो बहुत ही बेहतरीन देखने को मिल जाती है। दोस्तों इस बाइक में आपको जो मिनिमम पावर देखने को मिल रही है वो मिल रही है लगभग 20 के आसपास का पीएस पावर है इस बाइक में, 20.4 एंड 18.55 का टॉर्क आपको मिल जाता है। लेकिन दोस्तों आप लोग ये सोच रहे हैं कि भाई ये तो बहुत कम पावर है, बट ऐसा नहीं है दोस्तों। इस बाइक की जो पावर है वो इतनी बेहतरीन है, ये बाइक आज भी मतलब आप लोगों को जो है अच्छे अच्छे मतलब भले पुरानी टेक्नोलॉजी बट आज भी दोस्तों ये जो बाइक है ना अच्छी अच्छी बड़ी गाड़ियों को जो है मतलब टक्कर देने का दम रखती है, चाहे वो एन एच टू हंड्रेड हो या फिर आर एस टू हंड्रेड हो। और एम टी फिफ्टीन को तो भाई ये बीट करने का भी दम रखती है टू ट्वेंटी एफ। इतनी अच्छी जो पावर है दोस्तों आपको इस बाइक में देखने को मिल जाएगा। तो सबसे पहला एडवांटेज है दोस्तों इस बाइक की पावर। बात कर ले दोस्तों इस बाइक के नेक्स्ट एडवांटेज के बारे में, तो वो आपको मिलेगा दोस्तों इस बाइक का इंजन। दोस्तों आपको बता दूं इस बाइक में आपको जो इंजन देखने को मिल रहा है ना भाई वो बहुत ही अच्छा देखने को मिल रहा है। कंपनी ने काफ़ी अच्छा इंजन दिया, इंजन की जो क्वालिटी दोस्तों वो भी आपको बाइक में बहुत अच्छी देखने को मिल जाती है। और जाहिर सी बात है दोस्तों अच्छी अच्छी इंजन क्वालिटी आपको बाइक में मिल रही है। एंड मुझे ऐसा लगता है दोस्तों इस बाइक में आपको कोई भी एक्स्ट्रा जो है आ, मतलब इंजन में तामझाम करने की जरूरत नहीं, काफ़ी स्मूथ इंजन है, काफ़ी अच्छी तरीके से इंजन काम करता है। तो ये भी एक आपको एडवांटेज बाइक में मिलेगा कि इंजन की क्वालिटी आपको बहुत अच्छी मिली और भाई इंजन आपको पता है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ रखती है हमारे लिए। ठीक, तो ये भी आपको एडवांटेज बाइक में मिल जाता है। बात कर ले दोस्तों इस बाइक के नेक्स्ट एडवांटेज के बारे में, तो वो आपको मिल जाएगा दोस्तों इस बाइक का लुक। देखिए जाहिर सी बात है भाई 220F का जो लुक है वो लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद है। लोगों को लुक इसलिए अच्छा लगता है क्योंकि दोस्तों पहले से ये दिलों में छाई हुई है गाड़ी, दिलों में छाई हुई है, इसलिए लोग इसे जो है बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। तो ये भी आपको बहुत अच्छा एडवांटेज मिल रहा है दोस्तों इस बाइक का लुक एंड डिज़ाइन। देखिए सबकी अपनी अपनी पसंद होती है, ये चीज़ मैं बिल्कुल एग्री करता हूँ। हो सकता है कि भाई आपको 220 नहीं पसंद हो, बट मैं बताऊँ मुझे 220 बहुत पसंद है यार, क्योंकि एक्चुअल में इस बाइक का लुक बहुत ज़्यादा बेहतरीन है। तो ये भी एक एडवांटेज दोस्तों आपको बाइक में मिल जाता है इस बाइक का लुक। इसका जो नेक्स्ट एडवांटेज दोस्तों 220F का वो है दोस्तों इस बाइक का फीचर्स। दोस्तों आपको बता दूं इस बाइक में आपको जो फीचर देखने को मिलते हैं ना भाई, वो भी आपको बहुत अच्छे देखने को मिल जाते हैं। अब तो आपको बाइक में फाइनली फुली जो डिजिटल मीटर है वो भी आपको देखने को मिल गया है, जिसमें आपको काफ़ी सारे जो फीचर है वो आपको देखने को मिलेंगे, जैसे स्पीडोमीटर है, टेकोमीटर है, ट्रिप मीटर है, ओडोमीटर है, क्लॉक है, एबीएस लाइट है, फ्यूल गेज है, सर्विस रिमाइंडर है, लो ऑयल इंडिकेटर है, लो बैटरी इंडिकेटर है, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी है, गियर इंडिकेटर है, डिस्टेंस टू एम्प्टी इंडिकेटर है। ये सारे फीचर आपको बाइक में देखने को मिलेंगे। तो फीचर वाइज भी दोस्तों ये बाइक बहुत अच्छी निकल के आ रही है और कंपनी ने काफ़ी अच्छे जो फीचर है इस बाइक में ऐड कर दिया, तो ये भी एक एडवांटेज आपको बाइक में मिलेगा। बात करें दोस्तों इस बाइक के नेक्स्ट एडवांटेज के बारे में, तो वो मिल जाता है दोस्तों आप लोगों को इस बाइक का लाइट्स। दोस्तों इस बाइक में आपको जो लाइट्स देखने को मिलते हैं ना वो बहुत तगड़ी है। भले इसमें आपको हेलोजन लाइट मिलेगी, लेकिन दोस्तों आपको पता है एक हेलोजन नॉर्मल बल्ब है और एक हेलोजन प्रोजेक्टर है। प्रोजेक्टर होने की वजह से दोस्तों ये पूरा कवर कर लेती है और इसमें एलईडी प्रोजेक्टर लाइट की मेरे हिसाब से कोई ऐसे एज इट इज़ नीड नहीं। हालांकि कंपनी को देना चाहिए, ये मैं नहीं बोल रहा कि नहीं देना चाहिए, कंपनी को देना चाहिए, लेकिन ये है कि भाई मतलब ये जो हेलोजन प्रोजेक्टर लाइट है ये भी काफ़ी पावरफुल है, तो ये भी आपको एडवांटेज बाइक में मिल जाएगा। बात कर ले दोस्तों इस बाइक के नेक्स्ट एडवांटेज के बारे में, तो दोस्तों आप लोगों को मिल जाएगा इस बाइक का कंफर्ट। दोस्तों जो 220F है ना वो बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल बाइक है। I don't think दोस्तों आपको यहाँ पे कोई ज़्यादा तामझाम करने की ज़रूरत है, ठीक है। इसकी जो हैंडलिंग है वो एक स्पोर्ट टूरर वाली बाइक है। सो जाहिर सी बात है दोस्तों काफ़ी कंफर्टेबल बाइक आपको ये देखने को मिलेगी। तो ये भी आपको बहुत अच्छा जो एडवांटेज है आपको इस बाइक में देखने को मिल जाता है, जो कि इस बाइक का काफ़ी बड़ा प्लस पॉइंट आपको मिलेगा। बात करें दोस्तों इस बाइक के नेक्स्ट एडवांटेज के बारे में, तो है दोस्तों इस बाइक का मेंटेनेंस कॉस्ट। देखिए 220F का जो मेंटेनेंस कॉस्ट है वो भी आपको बहुत अच्छा देखने को मिल जाता है। जी हाँ, काफ़ी ज़्यादा अच्छा मेंटेनेंस कॉस्ट है इस बाइक का, क्योंकि भाई इंडियन ब्रांड है। सो इंडियन ब्रांड होने की वजह से दोस्तों आप लोगों को बता दो इस बाइक का जो मेंटेनेंस कॉस्ट है वो काफ़ी कम लो कम आता है और ज़्यादा महंगे इसके पार्ट्स नहीं है। तो ये भी आपको एडवांटेज बाइक में मिलेगा। बात करें इस बाइक के नेक्स्ट एडवांटेज के बारे में, तो आपको मिलेगा दोस्तों इस बाइक का माइलेज। दोस्तों आपको बता दो इस बाइक का जो माइलेज है ना भाई वो भी आपको बहुत अच्छा देखने को मिलता है। मतलब इतनी अच्छी पावर होने के बाद भी मिनिमम आपको ये फोर्टी के आसपास का जो माइलेज आपको ऑफर कर देती है। यानी कि दोस्तों जो माइलेज है वो भी आपको बाइक में बहुत ही बेहतरीन और बहुत अच्छा देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट एडवांटेज है दोस्तों इस बाइक के सस्पेंशन। भले इस बाइक में आपको ना नॉर्मल टेलीस्कोपिक सस्पेंशन देखने को मिलते हैं, बट दोस्तों आपको बता दूं टेलीस्कोपिक सस्पेंशन होने के बाद भी इस बाइक के जो है क्वालिटी है आपको बहुत अच्छे मिलेंगे। इन सस्पेंशन की वजह से दोस्तों आप बाइक को काफ़ी अच्छी तरीके से जो है राइड कर सकते हैं। I don't think आपको यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम आने वाली है। इजीली दोस्तों आप इस बाइक को लॉन्ग टूर में लेके जा सकते हैं सस्पेंशन की वजह से। नेक्स्ट एडवांटेज दोस्तों इस बाइक का आपको बता दो फीडबैक। ठीक, आपको बता दो इस बाइक का जो फीडबैक है वो बहुत इंपॉर्टेंट रखता है। भाई कोई भी चीज़ आप खरीद रहे हैं तो उसका फीडबैक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखता है। ठीक, आपको बता दो दोस्तों अगर आप किसी से भी पूछेंगे भाई तो आपको यही बोलेगा कि भाई you can go for it, ये एक बहुत अच्छी बाइक है, आपको इस बाइक के लिए इतना ज़्यादा नहीं सोचना चाहिए और ये लेजेंडरी है बहुत पहले से और अभी भी ये बाइक लेजेंडरी है, तो आप ये बाइक के साथ में बिल्कुल जाइए। तो आप अगर इससे लोगों से पूछेंगे तो आपको ये बोलेगा कि you can go for it, आपको एक बहुत ज़्यादा बेहतरीन बाइक देखने को मिल रही है। तो ये भी एक आपको एडवांटेज बाइक में मिल जाता है। ठीक, चलिए ये था दोस्तों इस बाइक का कंप्लीट एडवांटेज। अब बात कर लेते हैं इस बाइक के कुछ डिसएडवांटेज के बारे में। हर बाइक में अगर एडवांटेज होता है तो हर बाइक में कुछ ना कुछ डिसएडवांटेज भी देखने को मिलेगा। दोस्तों इस बाइक का जो सबसे पहला डिसएडवांटेज हमें देखने को मिलेगा वो आपको पता है क्या मिलता है इस बाइक का, ब्रेकिंग सिस्टम। देखिए इसमें दोस्तों एबीएस आपको मिल रहा है ना, वो single channel antilock braking system देखने को मिलता है, जो कि मुझे इस बाइक का काफ़ी बड़ा माइनस पॉइंट लगता है। I think मेरी नज़रों में इस बाइक में 110% dual channel antilock braking system company को देना चाहिए। ये सबसे पहले इंपॉर्टेंट अपडेट जो है दोस्तों कंपनी को यहाँ पे ऑफर करना चाहिए। ठीक, ये आपको एक छोटा सा डिसएडवांटेज मिलेगा। दूसरा डिसएडवांटेज दोस्तों इस बाइक का वो है दोस्तों इस बाइक का सस्पेंशन। देखिए मैंने आपको बोला सस्पेंशन इसके अच्छे हैं, यहाँ पे कोई डाउट नहीं है, सस्पेंशन इसके बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। बट दोस्तों सस्पेंशन अच्छे हैं इसका मतलब बहुत अच्छे नहीं है। यहाँ पे जो है कंपनी को क्या करना चाहिए, कंपनी को दोस्तों 110% इस बाइक में जो है यूएसडी फॉक्स सस्पेंशन देना चाहिए। ये भी एक इंपॉर्टेंट अपडेट इस बाइक में होना चाहिए। बात करें दोस्तों इस बाइक के नेक्स्ट अपडेट के बारे में तो वह दोस्तों मतलब डिसएडवांटेज के बारे में तो वह दोस्तों इस बाइक का क्लच। देखिए आज भी आपको 220 ऐप में जो है ना स्लीपर क्लच देखने को नहीं मिलता, क्योंकि दोस्तों मुझे ना इस बाइक का एक माइनस पॉइंट लगता है। भाई इस बाइक में जो स्लीपर क्लच है ना वो कंपनी को देना चाहिए। कंपनी जो है जितना जल्दी ये चीज़ ऐड कर दे उतना ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो स्लीपर क्लच इस बाइक का एक मुझे डिसएडवांटेज लगता है। बाकी सारी चीज़ें दोस्तों आपको इस बाइक में अच्छी देखने को मिलेगी और कोई चीज़ की मुझे कमी नहीं दिखती इस बाइक में। बाकी दोस्तों आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा दोस्तों आप लोगों को इस बाइक में क्या एडवांटेज एंड क्या डिसएडवांटेज देखने को मिल रहा है। मैंने अपनी तरीके से आपको तरीके से आपको सारी चीज़ें क्लियर कर दी है। सो उम्मीद करता हूँ आपको एक छोटी सी इंटरेस्टिंग वीडियो अच्छी लगी। दोस्तों आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक करिएगा, चैनल पे पहली बार है तो सब्सक्राइब करिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लव you all, जय हिंद, वंदे मातरम।